हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं discrete mathematics पर, जिसके अंतर्गत आज हम देखने वाले हैं graph theory. Graph theory का ये पहला वीडियो है और आज हम इसमें देखने वाले हैं graph क्या होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देखते हैं graph की डेफिनेशन कि graph क्या होता है। डेफिनेशन अगर हम देखें तब a graph is defined as an ordered pair of a set of vertices and a set of edges. That means यदि हम graph के बारे में बात कर रहे हैं तब यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, एक होता है हमारे पास वर्टाइसेस और दूसरा होता है एजेस। और यदि हम वर्टाइसेस के सेट को लेते हैं और साथ ही साथ एजेस के सेट को लेते हैं, और ये किस फॉर्म में है, एक ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में है। ऑर्डर्ड पेयर का मतलब होता है कि पहले हम हमेशा किसको लिखेंगे, सेट ऑफ वर्टाइसेस को लिखेंगे और सेकंड में सेट ऑफ एजेस लिखेंगे। तो इस तरह का जो एक ऑर्डर्ड पेयर बनता है, ये जो कलेक्शन होता है, यही हमारा क्या कहलाता है, graph कहलाता है। और graph को रिप्रेजेंट करने के लिए हम यहाँ पे इस तरह से यूज कर सकते हैं, या तो आप जी इक्वल we और ई लिख दीजिए या फिर जी के साथ ब्रैकेट में वी और ई लिख दीजिए। अब यहाँ पे जो कैपिटल वी है वो क्या है हमारे पास, V is the set of vertices and capital E is the set of edges connecting the vertices. यहाँ पे दो चीजें हैं, एक है वर्टाइसेस, वर्टाइसेस को आप नोड्स या फिर पॉइंट्स भी बोल सकते हैं, और इनको कनेक्ट करने के लिए क्या है, एजेस हैं, जो कि लाइंस होती हैं, उनको हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, एजेस बोलेंगे। और इन एजेस के द्वारा इन वर्टाइसेस को कनेक्ट किया जाता है। तो इन वर्टाइसेस का और एजेस का जो कलेक्शन होता है वही हमारा क्या कहलाता है, graph कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि यहाँ पे हम कोई डायग्राम बनाते हैं, मान लीजिए मैंने यहाँ पे बनाया है, फर्स्ट पॉइंट है, सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, इसको नाम दिया मैंने ए, ये है बी और ये है सी। अब ये जो पॉइंट मैंने बनाए हैं, इन पॉइंट्स को क्या बोला जाता है, या तो इनको हम पॉइंट बोल सकते हैं या नोड बोल सकते हैं या फिर वर्टाइसेस बोल सकते हैं। तो इनको हम क्या बोल सकते हैं, वर्टाइसेस। ये क्या है यहाँ पे, vertices, A vertices, B vertices और सी वर्टाइसेस। इसको हम और क्या बोल सकते हैं, नोड या फिर पॉइंट। ओके, और इनको कनेक्ट करने के लिए जो लाइंस हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, जैसे मान लीजिए इस तरह से एक लाइन है, एक ये लाइन है और एक ये लाइन है। तो ये जो लाइंस हैं इनको क्या बोला जाता है, एजेस बोला जाता है। ठीक, तो अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सेट ऑफ वर्टाइसेस के बारे में। सेट ऑफ वर्टाइसेस को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम, कैपिटल वी से। तो इसमें क्या क्या आएगा, small A B and C, ये है सेट ऑफ वर्टाइसेस। एजेस के बारे में बात करें तो एजेस कौन कौन सी है, अब देखिए यहाँ पे एज का नाम भी हो सकता है और नहीं भी है, तब हम इनको ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में बता सकते हैं। जैसे एक एज है ए और बी के लिए, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ए बी। एक एज है बी से सी के लिए, तब हम यहाँ पे लिख सकते हैं बी सी, और एक है ए से सी के लिए। ओके, तो सेट ऑफ वर्टाइसेस और सेट ऑफ एजेस, इनके जो कलेक्शन होता है वही हमारा यहाँ पे graph कहलाता है। तो फ्रेंड्स, डेफिनेशन आपको समझ में आ गई होगी कि graph क्या होता है। यहाँ पे दो कंसेप्ट मेन है, दो चीजें हैं, वर्टाइसेस और एजेस। ठीक है, वर्टाइसेस वो पॉइंट्स हैं, यहाँ पर एजेस को कनेक्ट किया जाता है, और एजेस क्या है, इन वर्टाइसेस को कनेक्ट करने के लिए जो लाइंस खींची गई है उनको हम एजेस बोलते हैं। तो यहाँ पे ए बी सी तीन पॉइंट है और इन पॉइंट को कनेक्ट करने के लिए जो लाइन बनाई गई है वही क्या कहलाती हैं, एजेस कहलाती हैं। तो ये है हमारा graph. नेक्स्ट इसमें देखते हैं हम क्लासिफिकेशंस ऑफ graph. दोस्तों आज का वीडियो हमने बिल्कुल बेसिक वीडियो लिया है जिसमें हम डेफिनेशन देख रहे हैं और साथ ही साथ क्लासिफिकेशन देख रहे हैं। इसके बाद वाले वीडियोस में हम graph की सारी टर्मिनोलॉजी और कंसेप्ट पर बात करेंगे, साथ ही साथ ये देखेंगे कि उसके टाइप्स क्या-क्या होते हैं और किस तरह से graph पर काम किया जाता है। आज का जो पहला वीडियो है बिल्कुल बेसिक है जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ graph. तो देखिए graph अलग-अलग प्रकार के होते हैं, लेकिन सबसे पहले हम ये देखते हैं कि उनको किस तरह से क्लासिफाइड किया गया है। यदि हम बात करें based on the existence of loop और मल्टीपल एजेस, अभी मैंने एक एग्जांपल लिया जिसमें हमने तीन पॉइंट बनाए ए बी सी और उनको एजेस से कनेक्ट किया गया है। अब जो एजेस होती हैं वो किसी दो पॉइंट के लिए या तो सिंगल एज हो सकती है या एक से ज़्यादा एज हो सकती है या फिर वहाँ पे सेल्फ लूप भी हो सकता है। तो उनके बेस पर यहाँ पे graph को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है सिंपल graph और दूसरा है मल्टी graph. सिंपल graph का मीनिंग क्या है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे बनाते हैं चार पॉइंट, ये चार वर्टाइसेस हैं ए बी, सी और डी। अब हमने यहाँ पे ए से बी को कनेक्ट कर दिया, बी से डी को कनेक्ट कर दिया, डी से सी को कनेक्ट कर दिया और सी से ए को कनेक्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ पे जो एजेस दिख रही हैं वो सिंपल है, मीन्स यहाँ पे ना तो हम एक से ज़्यादा एजेस बना रहे हैं और ना ही किसी का प्रकार का सेल्फ लूप यहाँ पे बन रहा है। तब ये जो graph होता है ये सिंपल graph कहलाता है। ठीक है, अब देखते हैं मल्टी graph क्या होता है। अब मान लीजिए कोई मैं graph इस तरह से बनाता हूँ, ये ए नोड है, ये बी नोड है और ये सी नोड है। अब यहाँ पे मान लीजिए ए से बी है, ए से सी है और बी से सी है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे ए से ए के लिए भी है। ठीक है, ए से ए के लिए भी कोई एज दी गई है, तब ये जो graph है ये क्या कहलाता है, मल्टी graph कहलाता है। दैट मीन्स यदि किसी graph में किसी भी प्रकार का सेल्फ लूप या फिर एक से ज़्यादा एज नहीं है तब वह क्या होता है, सिंपल graph होता है। और यदि किसी graph में एक से ज़्यादा एज दो नोड के लिए दी हुई है या फिर सेल्फ लूप दिया हुआ है तब वह क्या कहलाता है, मल्टी graph कहलाता है। जैसे यहाँ पे अब सेल्फ लूप भी है और हम कुछ इस तरह से ड्रॉ भी कर सकते हैं। बी से सी के लिए भी एक एज दी हुई है और एक और एज यहाँ पे बी से सी के लिए दी हुई है, तब ये डबल एज है या फिर मल्टी एज है, तब ये जो graph होता है वो क्या कहलाता है, मल्टी graph कहलाता है। ठीक है, तो ये डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। सेकेंड जो इसके क्लासिफिकेशन है, based on the orientation of the edges. अब देखिए दो तरह के ओरिएंटेशन है, अनडायरेक्टेड है और डायरेक्टेड है। डायरेक्टेड को यहाँ पे डायग्राफ भी कहा जाता है। अगर हम यहाँ पे कोई graph लेते हैं कुछ इस तरह से, ए नोड बी सी, अब यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इन एजेस में कोई भी यहाँ पे डायरेक्शन नहीं दी है, मीन्स ए से बी भी हो सकता है और यही बी से ए भी हो सकता है। नोड हम जरा ठीक से बना देते हैं, ओके, यहाँ पर भी कर देते हैं। तो ये जो एजेस हैं ये ए से बी है और बी से भी ए है, इसी तरह बी से सी है और सी से बी है, ए से सी है और सी से ए है। दैट मीन्स यहाँ पर यदि हम एज के बारे में बात करें तब ए बी और बी ए दोनों ही क्या है, बराबर होगी। इसको बोला जाता है अनऑर्डर्ड पेयर। इसको क्या बोला जाएगा, अनऑर्डर्ड पेयर। ओके, मीन्स जो अनडायरेक्टेड graph होते हैं वहां पे जो एजेस होती है वो किस फॉर्म में होती है, अनऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में होती है। ठीक है, वहीं हम यदि डायरेक्टेड या फिर डायग्राफ के बारे में बात करें तो यहाँ पे एज पर एक डायरेक्शन दी हुई होती है।
ए बी सी। अब मैं यहाँ पे यदि डायरेक्शन बना दूँ तब ये क्या हो गया, ए से बी हो गया, ये बी से सी हो गया और ये ए से सी हो गया। अब यहाँ पे ये ए से बी है, मीन्स ए से बी। अब हम यहाँ पे इसको बी से ए इस तरह से नहीं लिख सकते। ओके, तो ये क्या है, ऑर्डर्ड पेयर है। ओके, तो यहाँ पे ए से बी है, इसके अलावा बी से सी है और ए से सी है। ठीक है, तो डायरेक्टेड और डायग्राफ जो होता है वहाँ पे ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में होगा, मीन्स यहाँ पे जो एजेस हैं इनमें डायरेक्शन दी हुई होगी, तब ये graph क्या कहलाएगा, डायरेक्टेड या फिर डायग्राफ। और यदि एजेस में डायरेक्शन नहीं दी है तब वो क्या कहलाता है, अनडायरेक्टेड graph कहलाता है। थर्ड जो क्लासिफिकेशन है based on the weight of the edges. अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई graph आपको दिया हुआ है इस तरह से, अभी डायरेक्टेड भी हो सकता है और अनडायरेक्टेड भी हो सकता है, सिंपल भी हो सकता है और मल्टीग्राफ भी हो सकता है। चलिए हम यहाँ पे इसको डायरेक्टेड मान लेते हैं, ए बी सी डी, ठीक, और इसी एग्जांपल को फिर से लिख लेते हैं, ए बी सी डी, यही डायरेक्शन ले लेते हैं। अब डिफरेंस क्या रहेगा, यदि ये वेटेड है तो यहाँ पे हर एक एज जो यहाँ दी हुई है उसके साथ एक न्यूमेरिकल वैल्यू मीन्स उसका वेट या कोई वैल्यू यहाँ पे असाइन की रहेगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पे टेन है, यहाँ ट्वेल्व है, यहाँ फिफ्टीन है, यहाँ नाइन है। तो ये जो graph है ये क्या कहलाएगा, वेटेड graph, क्योंकि यहाँ पे हर एक एज के साथ उसका वेट या उसकी वैल्यू असाइन की गई है। अनवेटेड में क्या हो जाएगा, एक सिंपल की तरह रहेगा जिसमें एजेस के साथ कोई भी वेट या कोई भी वैल्यू असाइन नहीं रहेगी। अब ये जो वेट रहता है ये कोई भी वैल्यू हो सकती है, नंबर ऑफ डेज हो सकता है, डिस्टेंस हो सकती है, वर्किंग आवर हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, लेकिन कोई ना कोई वेट या कोई ना कोई वैल्यू यहाँ पे असाइन रहेगी। तो ये जो graph कहलाएगा वो कौन सा होगा, वेटेड graph. और यदि कोई वैल्यू असाइन नहीं की गई है तब वो कौन सा होता है, अनवेटेड graph हो सकता है। और यहाँ पे दोस्तों आप किसी भी तरह का कोई भी कॉम्बिनेशन यहाँ पर यूज हो सकता है। जैसे ये है तो यहाँ पे ये कौन सा है, अनवेटेड डायरेक्टेड graph है, और साथ ही साथ सिंपल है क्योंकि यहाँ पे ना तो सेल्फ लूप है और ना ही कोई डबल एज है। ठीक है, यदि हम यहाँ पे डबल एज बना दें इस तरह से, तो अब ये क्या हो जाएगा, अनवेटेड मल्टीग्राफ हो जाएगा। ठीक है, तो कोई भी यहाँ पे कॉम्बिनेशन यूज हो सकता है। सारे कंसेप्ट आपको हमने बता दिए हैं, तो आप इनको याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत बेसिक वीडियो था, सिर्फ हमने ये देखा है कि graph की डेफिनेशन क्या होती है और किस तरह से उनका क्लासिफिकेशन किया गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इसकी टर्मिनोलॉजी या फिर जो बेसिक कंसेप्ट होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। तो मेरे साथ बने रहिए और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.